नमस्कार सभी को, मैं Mattu Kewat. मैं आज आपको इस वीडियो में कक्षा चौथी विषय मराठी का धाड़ा क्रमांक सत्तावीस धाडसी जुगी, धाडसी अर्थात बहादुर जुगी ह्या हा एक मुलीचा नाव आहे, यह एक लड़की का नाम है। इसका शॉर्ट कहानी में देखिए कि जुगी नाम की एक लड़की रहती है और वह झोंपड़ी दस से बारह बरस की लड़की रहती है। वो अपने माता पिता के साथ खेत में झोपड़ी में रहती थी और उसके उसके पास बकरी का एक बच्चा था, मेमना था। एक बार होता है क्या, उसकी माँ तालाब पे पानी भरने के लिए जाती है और कहती है कि तू खाना रखी रहती है चूल्ह पर और खाना देखते रहो, मैं पानी भर के लाती हूँ बावड़ी पर से। और इतने में एक क्या होता है, सियार एक भेड़िया आ जाता है उस बकरे के बच्चे को खाने के लिए और उस बच्चे को, मेमने को बचाने के लिए जुगी क्या करती है, चूल्ह में से जलती हुई मसाले लकड़ी लेकर के आती है और वो भेड़ियों के साथ मुकाबला करते हुए भेड़ियों को भगा देती है और मेमने की जान बचाती है। इस तरह से इसमें बहादुर जुगी की कथा का वर्णन किया गया है कि जुगी ने किस तरह से बहादुरी से उस मेमने की जान को बचाया है। तो इस पाठ का नाम धाडसी जुगी है। तो लीजिए मैं आपको इसका मराठी में वाचन करके बता रहा हूँ कि धाडसी जुगी ने किस तरह से अपने मेमने की जान को बचाया है भेड़िए से। तर बघा, ह्या धडाचे वाचन कसे आहे आणि याचे अर्थ पण मी आपल्याला हिंदीमध्ये वाचून दाखवत आहे। जुगी नौ दहा वर्षाची मुलगी, जुगी जो थी ये नौ दस बरस की लड़की थी। ती ती आणि तिचे आई बाबा शेतात झोपडीत राहत। वह और उसके माता पिता खेत में झोपड़ी में रहते थे। तिचे आई बाबा शेतात काम करत। उसके माता पिता जो थे वो खेत में काम करते थे। यह देखिए, यह जोगी की झोपड़ी है। यह देखिए कुआं दिख रहा है, ये उसके पिताजी खेत में काम कर रहे हैं। सायंकाल झाली, संध्याकाल हो गई, शाम हो गई। जोगी अभ्यास करत बसली होती। जोगी अभ्यास करत बसली होती अर्थात जोगी पढ़ाई कर रही थी।
संध्याकाळ झाली, शाम हो गई। झुगी अभ्यास करत बसली होती, अर्थात झुगी जो है अपना अभ्यास कर रही थी, पढ़ाई कर रही थी। झोपडी बाहेर कोकरू बांधले होते। झोपड़ी बाहर कोकरू अर्थात झोपड़ी के बाहर कोकरू अर्थात यह मेमने का बच्चा बांधा हुआ था। झोपडीत येऊन आईने चुलीवर भात शिजायला ठेवला। झोपड़ी में आकर के माँ ने चूल्ह के ऊपर भात को पकने के रखा, अच्छा चावल पकने के लिए रखा है। देखिए यहाँ चूल्ह जल रही है। जुगीला भाताकडे लक्ष ठेवायला सांगितले। जुगी को उसने कहा कि यह जो चावल मैंने रखा है पकाने के लिए, इसको देखते रह। आणि विहिरीत पाणी आणायला गेली और कुएं पर पानी लेने के लिए गई। यह देखिए झोपड़ी है और यह यह घर के बगल में यहाँ कुआं है, उसकी माँ इस कुएं से पानी लेने गई। विहिरीवर पाणी आणायला गेला। त्याचे वडील बघा हे शेतात काम करत आहे। आता बघा पुढे काय झाला। तेवढ्यात कोकराचा ब्या ब्या ओ, ओरडण्याचा आवाज आला। इतने में क्या हुआ, जो मेमने का बच्चा था वो ब्या ब्या करके जोर जोर से चिल्लाने लगा। तशी जुगी झा जुगी धावत झोपड़ी बाहर आली। उसकी आवाज़ सुनकर जुगी दौड़ते हुए झोपड़ी के बाहर आई। तिला एक लांडगा दिसला। उसे एक भेड़िया दिखाई दिया। उसे एक भेड़िया दिखाई दिया। तो कोकराकडे येत होता और वह मेमने के बच्चे की तरफ, मेमने की तरफ आ रहा था। जोगी घाबरली। जोगी जो है क्षण भर के लिए घबरा गई। क्षण भर विचार केला, कुछ देर उसने विचार किया। कुछ देर भी ती झटकन झोपडीत गेली। वह दौड़ करके झोपड़ी में गई। चुलीतील जळते लाकूड घेऊन बाहेर आली। वह दौड़ करके घर में गई और चूल में चूल से जलती हुई एक लकड़ी को लेकर के बाहर आई। लांडगा कोकरावर झडप घालणार इतक्यात जुगीने जलते लाकूड लांडग्याच्या दिशेने फेंकले। अर्थात भेड़िया देखिए, जुगी घर के अंदर से गई और एक लड़की जलती हुई लकड़ी को लेकर के आई। देखिए ये चिंगारी के रूप में जल रही है और जैसे ही यह भेड़िया मेमने को खाने के लिए दौड़ने वाला था, जुगी ने क्या किया, जलती हुई लकड़ी को उसकी तरफ फेंक दिया। आगीला पाहून आगीला पाहून लांडगा घाबरला। आग को देख करके जो सियार था वो घबरा गया तो पळाला और वह भाग गया। कोकराचा जीव वाचला। मेमने का मेमने की जान बच गई। पळा पळा लाड लांडगा पळा झुगी जोरा जोर जोरात ओरडू लागली। झुगी जो है वो जोर जोर से चिल्लाने लगी, भागो भागो पळा पळा लांडगा मतलब भागो भागो सियार भागो। और झुगी जोर जोर से इस तरह से चिल्लाने लगी। तिचा तिच्या आवाजाने शेतात काम करणारे बाबा धावत आले। उसकी आवाज़ को सुन करके देखिए यह खेतों में काम कर रहे हैं, उसके पिताजी दौड़ कर करके आए कि क्या हुआ। आई ही आली, उसकी माँ भी दौड़ती हुई आई। झुगीने त्यांना घडलेला प्रसंग सांगितला। झुगी ने उनको बताया कि अभी क्या हुआ था और किस तरह से एक भेड़िया लांडगा आया था और मेमने को खाने जा रहा था। आईने तिला जवळ घेतले। माँ ने उसे अपने पास लिया। बाबांनी तिच्या डोक्यावर हात फिरवला। पिताजी ने उसके सिर पर से हाथ को घुमाया। झुगीच्या धाडसाची बातमी गावात पसरली और झुगी की बहादुरी की यह कहानी गांव में फैल गई। गावाच्या सरपंचांनी तिची पाठ थोपटली, अर्थात गांव के सरपंच ने भी उसे शाबाशी दिया। शाळेतील शिक्षकांनी मुख्याध्यापकांनी तिच्या धाडसाचे कौतुक केले, अर्थात विद्यालय में उसके शिक्षकों ने, मुख्याध्यापक ने उसकी इस बहादुरी यानी उसके इस धाड़स का क्या किया, बहुत ही गुणगान किया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि मुसीबत आने पर हमें घबराना नहीं चाहिए और हमें क्या करना चाहिए, उस मुसीबत का सामना करना चाहिए। जिस तरह से झुगी ने जब देखा कि सियार आ गया है, लांडगा आ गया है और बच्चे को खा डाले खा, खा जाएगा, तो उसने तुरंत चूल्हे में से जलती हुई लकड़ी को लाया और उस सियार का सामना करने के लिए तैयार हो गई। तो इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें कभी भी घबराना नहीं चाहिए। तो बहादुरी Dhadasi झुगीची ही हा धडा तुम्ही वाचा आणि ह्याच्यापासून तुम्हाला हे शिकवण मिळते की घाबरायचे नाही। धन्यवाद सभी को। आप मेरे आगे आने वाले वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद सभी को।